नमस्कार दोस्तों, मैं ज्योति शर्मा आप सबका welcome करती हूँ kundli tv की खास पेशकश aaj ka rashifal में। इस शो में हम आपको बताते हैं आपके दिन भर का हाल। तो चलिए मेष से लेकर मीन के राशिफल के साथ साथ बताते हैं आपको आज का खास उपाय, लेकिन उससे पहले पंचांग जानते हैं। आज का पंचांग, आज दिन है मंगलवार का, दिनांक सत्ताईस अक्टूबर दो हज़ार बीस, शुक्ल पक्ष, हिंदू मास अश्विन, तिथि एकादशी व नक्षत्र शतभिषा रहेगा। आज का योग है ध्रुव और करण है विशिष्ट। आज के खास दिन पर सूर्य तुला राशि में रहेंगे और चंद्र कुंभ राशि में रहेंगे। आज का अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर चौवालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट तक रहेगा। आज का राहु काल रहेगा दो बजकर तिरपन मिनट से शाम चार बजकर सोलह मिनट तक। आज का दिशा शूल है उत्तर की तरफ, तो फिलहाल उत्तर दिशा की यात्रा टाल दें। तो चलिए अब जानते हैं आज विशेष क्या है। आज है पमपम कुशा एकादशी। तो चलिए अब आपको बताते हैं आज का महा उपाय। आज विष्णु स्तोत्र का पाठ करें, आपको कोई शुभ समाचार मिल सकता है। चलिए फ्रेंड्स, अब बात करते हैं राशिफल की। राशिफल में सबसे पहली राशि है मेष यानी aries. मेष राशि वालों, आज आपको कार्यस्थल में कोई नई जिम्मेदारी मिल सकती है। अपने काम के लिए दूसरों पर निर्भर बिल्कुल ना रहें। घर से निकलने से पहले बड़ों का आशीर्वाद लेकर ही निकलें। आपको सभी कामों में सफलता मिलेगी। वृष राशि वालों की बात करें तो आज उनका दिन भी बेहतरीन रहेगा। रास्ते में जाते वक्त आपकी मुलाकात किसी ऐसे व्यक्ति से होगी जो आपके बिजनेस में निवेश कर सकता है, जिससे मिलकर आपको खुशी महसूस होगी। स्टूडेंट्स लॉ की तैयारी कर रहे हैं तो आज उन्हें किसी लॉ फर्म में जॉब के लिए ऑफर आ सकता है। अब बात करते हैं मिथुन राशि वालों की। मिथुन राशि वालों, आज आप रचनात्मक कार्यों में सफल होंगे। कुछ नया सीखने को भी मिल सकता है। चुनौतियों का डटकर सामना करेंगे। ऑफिस में जूनियर से आपको सहयोग मिल सकता है। कर्क राशि वालों की बात करते हैं। जो लोग अपने व्यवसायिक क्षेत्र को बदलना चाहते हैं वो अपने निर्णय लेने से पहले आज अपने से बड़ों की राय जरूर लें। आज आप दूसरों की बातों को समझने की पूरी कोशिश भी करेंगे। जीवन साथी के साथ अच्छा समय बीतेगा। सेहत का खास ख्याल रखें। सिंह राशि वालों की बात करते हैं। आज आप कहीं घूमने का प्लान बना सकते हैं। जीवन साथी पर शक भी हो सकता है। किसी बात या स्थिति पर आपकी सोच बदल सकती है। सेहत का खास ख्याल रखिए, आपका पेट खराब हो सकता है। छठी राशि यानी कन्या राशि वालों की बात करते हैं। आज आपका दिन खास रहेगा। करियर के बारे में सोचने के लिए समय अच्छा है। इस राशि के कर्मचारियों के लिए भी दिन बेहद अच्छा है। ऑफिस के किसी काम में आ रही बाधाएं आज खत्म हो जाएंगी।
तुला राशि वालों की बात करें तो उनका दिन थोड़ा सा उतार चढ़ाव भरा रहेगा। बिजनेस में धन लाभ के कुछ आसार बन रहे हैं। एक गलती आपका नुकसान करा सकती है। आज मित्रों के साथ कहीं घूमने का प्लान भी बना सकते हैं। वृश्चिक राशि वालों पर आते हैं। आज उनका दिन सामान्य सा रहेगा। मनोरंजन पर पैसे खर्च कर सकते हैं, जिससे आपको आनंद की प्राप्ति भी होगी। साथ ही आपको कार्य क्षेत्र में भी बढ़ोतरी के नए अवसर प्राप्त हो सकते हैं। अनमैरिड लोगों की बात करें तो उन्हें आज विवाह के शुभ प्रस्ताव मिल सकते हैं। धनु राशि वालों की बात करें तो आज आपका दिन ठीक ठाक ही रहेगा। आपके काम में बहुत मन लगेगा। अपने काम से आप भी खुश होंगे। बचपन के किसी दोस्त से मुलाकात भी हो सकती है। अचानक से धन लाभ होने की संभावना भी बन रही है। दसवीं राशि यानी मकर राशि की बात करें तो आज आपके नए कार्यों में रुचि बढ़ सकती है, जिससे आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। आज आप अपने फिजूल के खर्चे को कम करने के प्रयास भी करेंगे। ऑफिस में आज एक्स्ट्रा वर्क करने से रुका हुआ कार्य जल्दी पूरा होगा। जीवन साथी के साथ लॉन्ग ड्राइव पर जाने का प्लान बना सकते हैं। कुंभ राशि वालों के लिए आज का दिन फेवरेबल रहेगा। जरूरी कामों को समय पर पूरा कर लेंगे। आज अच्छे कार्य आपका ध्यान आकर्षित करेंगे। जीवन साथी के साथ आपके संबंध पहले से मधुर होंगे। मित्रों से भी सच्चा और अच्छा सहयोग प्राप्त हो सकता है। आखिरी राशि यानी मीन राशि की बात करें तो आज इस राशि वाले लोगों को रचनात्मक कार्यों की ओर ज्यादा मन लगेगा। इस राशि के राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े लोगों को सोसाइटी में आज पहले किए सामाजिक कार्य के लिए सम्मान भी मिल सकता है। जीवन साथी के साथ टाइम स्पेंड करेंगे, जिससे आपके उनके साथ रिश्ते मजबूत होंगे। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात करेंगे एक नए राशिफल के साथ और बताएंगे कि कैसा रहेगा आपका दिन। तब तक के लिए आप हमारे साथ यूं ही बने रहिए और देखते रहिए kundli tv. और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें। नमस्कार।